हेलो गाइज वेलकम बैक आप देख रहे हैं यूट्यूब और ये है मेरा चैनल यूनिवर्सल वाबा ये है हमारे चैनल का फर्स्ट क्वेश्ट एं आंसर सेशन इस सेशन में मैं उन क्वेश्टिंस के आंसर दूंगा जो मुझसे कमें लोगों ने पूछे थे लेट्स विडियो छे महीने पहले मैंने जो वीडियो डाली थी वॉट इस इंफिनिटी हिंदी में उस पे दीपें धर जीने क्वेश्टिन किया था सर आपका क्वेश्टिन था इंफिनिटी का नेगेटिव नहीं होती मतलब अगर हम किसी नंबर को प्लस या मल्टिप्लाय करेंगे तो उसका अंसर तो पॉजिटिव में आएगा लेकिन अगर हम माइनस करते जाएं तो उसका अंसर जीरो से भी कम आता है तो ये तो एंटी हो जाएगा एक और सवाल था आपका आपने पूछता अगर हम किसी नंबर को डिवाइड करते ही जाएं तो अंत में जीरो ही क्यूं बचता है कोई और नंबर क्यूं नहीं बचता आपका क्वेशन बहुत अच्छा था और इसके उपर ही मैंने ये विडियो बनाई है आप जरूर देखिए असल में इंफिनिटी कोई नंबर नहीं है इंफिनिटी एक ऐसा माइल स्टोन एक ऐसा पड़ाव है जिसके आगे कुछ भी नहीं हो सकता मतलब आप यह समझ लीज अब इंफिनिटी को हम मान सकते हैं कि वो मैक्सिमम पॉइंट है तो एंटी इंफिनिटी हो जाएगा लीस्ट यानि मिनिमम पॉइंट होता है जीरो तो एंटी इंफिनिटी हो गया जीरो अब मैच के नजर ये से अगर हम देखें तो इंफिनिटी माइनस में भी होता है क्य आपने पूछा था किसी नंबर को डिवाइट करते ही जाए तो लास्ट में जिरो क्यों बचता है तो मैं आपको बतादूँ कि लास्ट में जीरो नहीं बचता लास्ट में एक काफी चोटा नंबर बचता है, जैसे हम नेगलेजिबल मानते हैं, जैसे हम कंसेडर ही नहीं करते हैं, इसलिए हम उसे एक्विलेंट टू जीरो लिखते हैं, जीरो नहीं लिखते हैं I hope guys, आपको आपके questions, answers मिल गए होंगे, लेकिन अगर आपको फिर भी कोई doubt है, या और questions पूछने हैं, तो आपके लिए comment box खाली है, आप जब चाहें तब comment कर सकते हैं, जो चाहें वो comment कर सकते हैं, और प्लीज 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 मेरे चैनल को subscribe जरू कीजेगा अगर अबी तक subscribe नहीं किया है, thanks for watching